So students, last lecture में हमने पढ़ा था ड्रग एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट की objectives and some definitions related to drug and cosmetic acts. तो उसमें बहुत सारी डेफिनेशंस है जो कि ड्रग एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट के अकॉर्डिंग uh, दी गई है, तो वो फर्दर uh, हम लोग देखेंगे। So now today class we are going to discuss about some basic definitions according to Drug and Cosmetic Act 1940 and its rules 1945. So rules को जो है 1945 में स्टार्ट किया गया था, मीन्स लागू किया गया था, और ये इंडिया के अंदर 1940 में जो है ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट को जो है लेकर के आया गया था। सो फर्स्ट डेफिनेशन है हमारा manufacture. So manufacture means what? It means any process और part of process. What it mean? It means any process और पार्ट ऑफ प्रोसेस। हम लोग कुछ भी मैन्युफैक्चर करते हैं या कुछ भी बनाते हैं तो उससे पहले हमारे को बहुत सारे प्रोसेस करना होता है, ठीक है, बहुत सारी प्रोसेस जो है वो फॉलो अप करनी होती है। सो मैन्युफैक्चर करने के लिए कोई भी ड्रग एंड कॉस्मेटिक्स हम बना रहे हैं तो उसके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, मेकिंग करेंगे, मीन्स बनाएंगे। देन अल्टरिंग मीन्स कुछ भी उसके अंदर हम चेंजिंग करेंगे ताकि वो जो भी हमारा ड्रग एंड कॉस्मेटिक्स प्रोडक्ट है वो अच्छा दिखे, ठीक है। सो, uh, सबसे पहले हम क्या करेंगे, मेकिंग, देन अल्टरिंग मीन्स उसके अंदर कुछ ना कुछ हम परिवर्तन लेकर आएंगे या कुछ ना कुछ उसके अंदर हम चेंजिंग करेंगे, ठीक है। Then next is ornamenting. Ornamenting का मतलब है कि वो जो प्रोडक्ट हम मैन्युफैक्चर कर रहे हैं वो प्रोडक्ट अट्रैक्टिव दिखे, ठीक है ना। सो ऑर्नामेंटिंग मीन्स अट्रैक्टिव, अट्रैक्टिवनेस, ठीक है। देन उस प्रोडक्ट की फिनिशिंग, लेबलिंग, ब्रेकिंग, ठीक है ना, up of any drug और cosmetics for the purpose of, और जो भी हम ड्रग को बना रहे हैं, ठीक है ना, अल्टरिंग कर रहे हैं, ऑर्नामेंटिंग कर रहे हैं, फिनिशिंग कर रहे हैं, लेबलिंग कर रहे हैं, या उस ड्रग को हम तोड़ रहे हैं, ब्रेक कर रहे हैं, तो वो हमारा कुछ ना कुछ मेन उद्देश्य है, कुछ ना कुछ मेन पर्पस है। तो वो पर्पस क्या है कि उस ड्रग को हम क्या कर सके, सेल कर सके, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूशन कर सके, ठीक है। तो उस ड्रग को हम क्या, मेन पर्पस क्या है कि कोई भी ड्रग को मैन्युफैक्चर करने के लिए सेल, डिस्ट्रीब्यूशन, ऑलराइट। सो और इसके लिए हम लोग जो भी ड्रग्स बना रहे हैं उसमें क्या-क्या करेंगे, हम लोग उस ड्रग को बनाएंगे, मेकिंग करेंगे, अल्टरिंग करेंगे, ऑर्नामेंटिंग करेंगे, फिनिशिंग करेंगे, लेबलिंग करेंगे एंड देन ब्रेकिंग करेंगे, ठीक है। बट एक चीज़ हमें ध्यान में रखना है, बट Does not include compounding. जो भी ड्रग्स बन रही होती हैं उसको हम लोग कंपाउंडिंग नहीं कर सकते हैं, ठीक है ना, या डिस्पेंसिंग नहीं कर सकते हैं। मीन्स what कि हम किसी भी, अ, जैसे कि हॉस्पिटल के अंदर कंपाउंडर्स होते हैं तो उनको हम लोग उस ड्रग को जैसे कि हम बना रहे हैं तो बता, बनाने के टाइम पे कोई भी ड्रग को मैन्युफैक्चर करने के टाइम पे हम उनको वो ड्रग्स जो है नहीं दे सकते हैं, ठीक है। ये अथॉरिटी जो है जो भी, अ, जो भी फार्मासिस्ट या जो भी पर्सन बना रहे होते हैं ड्रग्स को, उनके पास ये अथॉरिटी नहीं होती है कि उस ड्रग को क्या कर सके, कंपाउंडिंग कर सके और डिस्पेंसिंग कर सके, ठीक है। ऑफ एनी ड्रग और, और the packaging of any drug और द कॉस्मेटिक्स, ठीक है। सो, इस ड्रग को हम लोग ऑर्डिनरी कोर्स या रिटेल बिजनेस के लिए भी हम लोग यूज़ में नहीं ले सकते हैं, ठीक है। सो नेक्स्ट डेफिनेशन है हमारा patent and proprietary medicines. So what do you mean by patent and proprietary medicines? So student, first of all, patent and proprietary means medicines for internal और external use of human और एनिमल्स। ये जो भी हम मेडिसिन्स बना रहे हैं उसका मेन हमारा एम क्या है, मेन उद्देश्य क्या है कि जो भी, अ, हमारे ह्यूमन हैं या एनिमल्स हैं उनको एक्सटर्नली और इंटरनली यूज़ हो सके, ठीक है। प्रिपेयर्ड, और इसको बेसिकली हम लोग प्रिपेयर्ड कैसे करते हैं, अकॉर्डिंग टू फार्मूला, ठीक है ना। इसको प्रिपेयर्ड करने के लिए कुछ फार्मूला होती है, कुछ मेथड्स होते हैं, ठीक है ना। सो स्टूडेंट बेसिकली, अ, जो भी हमने, अ, पेटेंट एंड प्रोप्राइटरी मेडिसिन्स को बना रहे हैं, ठीक है ना, patent and proprietary medicines, all right. So patent and proprietary medicines में मैंने क्या बताया कि ये मेडिसिन्स ऐसी मेडिसिन्स है जो कि हम ह्यूमन और एनिमल्स के ऊपर इंटरनली और एक्सटर्नली यूज़ में लेते हैं, ठीक है। देन इसको प्रिपेयर्ड किया जाता है फार्मूला बेस्ड पे, ठीक है ना। जैसे कि, अ, फॉर एग्जांपल अगर मैं बताऊं तो, अ, एक क्लोथ की ब्रांड है एडिडास, ठीक है। सो एडिडास जो ब्रांड है, ठीक है ना, वो उसकी खुद की ब्रांड है। तो कोई भी चीज़, कोई भी कंपनी स्टार्ट करनी हो या कोई भी हम, अ, किसी भी प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, अ, these are related to medicines या अदर जो भी हो, ठीक है ना, तो उसके लिए गवर्नमेंट की अथॉरिटी होती है, उसके बेस पे ही हम कुछ भी अपना स्टार्ट कर सकते हैं। मीन्स लीगली वे में कुछ भी स्टार्ट करना है तो उसके लिए गवर्नमेंट की अथॉरिटी की नेसेसरी होती है, ठीक है। तो जैसे कि मैंने बताया कि एडिडास एक कंपनी है, कपड़ों की कंपनी है, तो वो उसकी ओन कंपनी है, तो अगर कोई दूसरी ब्रांड उसका कंपेयर करे तो वो सेम नेम नहीं रख सकता है, ठीक है ना, वो अदर नेम रखेगा, ठीक है। सो मेरा, मेरा वे ऑफ, मेरा बताने का मतलब ये था कि पेटेंट एंड प्रोप्राइटरी मेडिसिन्स में जो है हम लोग ये मेडिसिन्स बनाते हैं इंटरनल और एक्सटर्नल यूज़ ऑफ ह्यूमन और एनिमल्स के लिए, ठीक है। और ये जो है अदर देन आईपी, जो हमारा इंडियन फार्माकोपिया है उसके अलावा कोई भी स्टैंडर्ड बुक्स को यूज़ करते हैं और उस बुक्स के अंदर उस बुक्स में जो भी फॉर्मूला होती है या जो भी गाइडेंस होता है उसके अकॉर्डिंग जो है इस मेडिसिन्स को बनाई जाती है, तो उस मेडिसिन्स को हम बोलते हैं पेटेंट एंड प्रोप्राइटरी मेडिसिन्स। अब नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट डेफिनेशन है हमारा misbranded drugs. So student, misbranded drugs का मतलब क्या होता है? Misbranded drug means coloured, coated, powdered और polished so as to conceal the damage, ठीक है। मीन्स इसका मतलब ये हुआ कि जो भी मेडिसिन्स हैं या जो भी ड्रग्स हैं, ठीक है, वो ऊपर से तो सही दिख रही हैं बट उसके जैसे कि अपन इंटेक कर रहे हैं तो वो लाइक एक्सपायर्ड हो या उसकी कोटिंग या उसकी कलर, ठीक है ना, कुछ ना कुछ उसके अंदर क्या हो, डैमेज हो, मतलब मिसब्रांडेड हो, ठीक है। सो उस ड्रग को जो है आप आ, उस ड्रग की जो थेरेपेटिक वैल्यू है, ठीक है ना, वो उस तरह से नहीं दिखेगी। अगर उसमें कुछ प्रॉब्लम्स हैं उस ड्रग को मैन्युफैक्चरिंग करने में, या वो ड्रग मिसब्रांडेड तब कहलाएगी जब वो ड्रग क्या हो, आपका कलर्ड हो, ठीक है, कोटेड हो, पाउडर्ड हो और पॉलिश्ड हो, so as to conceal the damage if it is made to appear a better therapeutic value than it really is. उसकी बेटर थेरेपेटिक वैल्यू जो है वो सही है या वो भी सही नहीं है, ठीक है ना, बट इसकी जो भी आ, बनाई गई है लाइक उसका कलर ऊपर से सही दिख रहा है, ठीक है ना, और अंदर कुछ ना कुछ इस तरह से प्रॉब्लम्स हैं, तो उस तरह की ड्रग को हम लोग क्या बोलेंगे, मिसब्रांडेड ड्रग्स, ठीक है ना। मिसब्रांडेड ड्रग्स की अदर डेफिनेशंस क्या हो सकती है, it is not label in prescribed manner. वो ड्रग्स जो है उसकी प्रॉपर थेरेपेटिक मीन्स उसकी जो डोजेस फॉर्म है कि उस ड्रग को हमें किस तरह से लेना है, ट्वाइस अ डे लेना है या थ्राइस अ डे लेना है, ठीक है ना, तो उसकी लेबल के ऊपर प्रॉपर मैनर वे, मैनर वे में उसकी लेबलिंग नहीं हुई हो तो उस ड्रग को भी हम क्या बोल सकते हैं, मिसब्रांडेड ड्रग्स बोल सकते हैं, ठीक है। और अदर डेफिनेशंस क्या है, Its label or container bear the statement which is false and misleading or make the false claim, ठीक है ना, मतलब उस ड्रग के ऊपर जो उसकी कंटेनर बनी हुई है, ठीक है ना, कंटेनर जो है, ठीक है ना, उसमें कुछ ना कुछ फॉल्स क्लेमिंग है, कुछ ना कुछ उसके, उसको हमने जैसे कि कुछ ऐसी मेडिसिन्स होती हैं या कुछ ऐसी कॉस्मेटिक्स होती हैं उसके ऊपर ये लिखा होता है कि अगर हम इसको वन वीक यूज़ करेंगे तो हम ब्राइट दिखने लग जाएंगे, हमारी कलर जो है वो फेयर हो जाएगी। और उसको यूज़ करने के बाद अगर उस तरह से नहीं हो रहा है तो उसके ऊपर जो है हम लोग क्लेम कर सकते हैं। तो उस तरह की ड्रग्स को भी हम लोग क्या बोल सकते हैं, मिसब्रांडेड ड्रग बोल सकते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे मिसब्रांडेड कॉस्मेटिक। अभी हमने क्या देखा था, मिसब्रांडेड ड्रग्स, ठीक है। सो नेक्स्ट है हमारा misbranded cosmetics. Misbranded cosmetic means इसके अंदर भी आपका which contains colour other than prescribed, उसकी जैसे कि प्रिस्क्रिप्शन जो है उसके आ, उसके अकॉर्डिंग अदर कलर होंगे तो वो ड्रग क्या कहलाएगी हमारी, मिसब्रांडेड कॉस्मेटिक्स, ठीक है। इसकी लेबलिंग भी जो है प्रिस्क्राइब्ड मैनर वे में नहीं होगा, प्रॉपर नहीं होगा, then it is also called misbranded cosmetics, ठीक है। इस it is not labelled in a prescribed manner, prescribed manner में जो है इसकी लेबलिंग जो है वो नहीं होगी, ठीक है। तो वो ड्रग हमारा क्या कहलाएगा, मिसब्रांडेड कॉस्मेटिक, ठीक है। और it makes any false और मिसलीडिंग क्लेम्स, ठीक है ना। जैसे कि मैंने बताया, अभी हमने देखा था मिसब्रांडेड ड्रग्स में अगर वो ड्रग उस पर लिखा है कि ये जो ड्रग्स हैं आपकी, ठीक है ना, वो क्या है, आ, डोलो है, ठीक है, बट जो अपन ड्रग्स ले रहे हैं, ठीक है ना, वो ड्रग की जो इफ़ेक्ट है, थेरेपेटिक इफ़ेक्ट है, वो थेरेपेटिक इफ़ेक्ट जो है कॉज नहीं कर रही है, ठीक है ना। डिजीज़ को जो है, डिजीज़ के लिए वो यूज़फुल नहीं है, उससे डिजीज़ जो है हमारी कम नहीं हो रही है, मतलब जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो रिलीफ नहीं हो रहे हैं, तो वो ड्रग जो है हमारी क्या कहलाएगी, उसके लिए हम जो है फॉल्स क्लेम कर सकते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट देखेंगे हम adulterated drugs. So now students, adulterated drugs means जो ड्रग हम मेक कर रहे हैं, जो ड्रग हम बना रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, उसके साथ कोई अदर सबस्टांस अगर ऐड हो जाता है या ऐड कर लिया जाता है तो वो ड्रग हमारी क्या कहलाएगी, एडल्ट्रेटेड ड्रग्स कहलाएगी। मीन्स उस ड्रग के अंदर कुछ ना कुछ एडल्ट्रेशन कॉज हो गया है, ठीक है। So adulterated drug means what, it consist in whole और पार्ट ऑफ एनी फिल्थी, ठीक है, प्यूट्रेड और डिकम्पोज्ड सबस्टांस, ठीक है। सो बेसिकली फिल्थी का मतलब जो भी खराब, जो भी गंदा सबस्टांस जो है वो उस ड्रग के साथ ऐड हो गया है, ठीक है। या प्यूट्रेड का मतलब होता है जो, जो भी आपका सबस्टांस है जो कि सड़ा हो गया है या मतलब वो बेकार हो गया है, डैमेज हो गया है, तो वो सबस्टांस अगर किसी अदर ड्रग के साथ ऐड हो जाता है तो वो ड्रग हमारी क्या कहलाएगी, एडल्ट्रेटेड ड्रग कहलाएगी। या जो ड्रग डिकम्पोज्ड है, मीन्स जो ड्रग जो है आपका सड़ चुका है, जो ड्रग हमारी ख़राब हो चुकी है, ठीक है ना, गीला आ, मतलब उसके आ, मतलब गीला हो चुका है, डिकम्पोज्ड हो चुका है, तो इस तरह की ड्रग जो है अगर हम कोई भी ड्रग के साथ ऐड करते हैं तो वो ड्रग हमारी क्या कहलाएगी, एडल्ट्रेटेड ड्रग कहलाएगी। कि, किस तरह की, फिल्थी, प्यूट्रेड और डिकम्पोज्ड सबस्टांस, ये सारी चीज़ें अगर ड्रग के साथ ऐड कर दिए जाते हैं या ऐड हो जाती है ड्रग मैन्युफैक्चरिंग करने के टाइम पे, तो वो ड्रग हमारी क्या कहलाएगी, एडल्ट्रेटेड ड्रग कहलाएंगी, ठीक है। और नेक्स्ट डेफिनेशंस क्या है आपके एडल्ट्रेटेड ड्रग्स के? नेक्स्ट डेफिनेशन है हमारा कि अगर हम, अ, जो भी ड्रग्स को मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, ठीक है ना, उस ड्रग के पैकेजिंग के टाइम पे या उस ड्रग को अगर हम प्रिपेयर्ड कर रहे हैं और क्या कर सकते हैं हम पैकेजिंग के टाइम पे, ठीक है, कोई इनसैनिटरी कंडीशन कॉज हो जाए, ठीक है, मीन्स कोई भी अस्व-, अस्वच्छ कंडीशन जो है हो जाए, इनसैनिटरी कंडीशंस हो जाए, ठीक है ना, तो उस ड्रग, वो ड्रग जो है हमारी हेल्थ के लिए क्या हो सकता है, इंजीरियस हो सकता है, ठीक है, मीन्स वो ड्रग जो है टॉक्सिक कॉज कर सकती है, ठीक है ना, तो इस तरह के ड्रग को हम क्या बोलेंगे, एडल्ट्रेटेड ड्रग्स बोलेंगे। नेक्स्ट डेफिनेशन हमारा क्या है एडल्ट्रेटेड ड्रग्स का, वो है आपका it is packed in the container composed, ठीक है ना, अगर उसको हम पैक्ड कर रहे हैं, ठीक है ना, तो वो पैकिंग के टाइम पे कुछ भी इस तरह से प्रॉपर वे में पैक नहीं हुई है, ठीक है ना, तो वो ड्रग्स जो है किस तरह से कॉज हो सकती है, हमारा पॉइजनस सबस्टांस बन सकता है, तो ये भी हमारे, अ, हेल्थ के लिए क्या है, हार्मफुल है, ये भी टॉक्सिक कॉज कर सकती है। नेक्स्ट डेफिनेशन है हमारा एडल्ट्रेटेड ड्रग्स का, it contain a colour other than prescribed, ठीक है ना, मतलब जो प्रिस्क्रिप्शंस पे कलर है, ठीक है ना, उसके अलावा अगर कोई अदर प्रिस्क्रिप्शन है तो उस ड्रग, उस तरह के ड्रग को भी हम क्या बोल सकते हैं, एडल्ट्रेटेड ड्रग बोल सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा it contain any harmful और toxic substance which may render it injurious to health, ठीक है, मतलब वो जो ड्रग्स हैं, ठीक है ना, उसके, उसमें कुछ भी हार्मफुल सबस्टांस या टॉक्सिक सबस्टांस शामिल है, ठीक है ना, ऐड है, तो उस वजह से भी क्या हो सकता है, हमारी हेल्थ के ऊपर, अ, हेल्थ के लिए हार्मफुल है और वो, अ, ड्रग्स जो है हमारी हेल्थ के लिए इंजीरियस है, तो इस तरह के ड्रग्स को भी हम क्या बोलेंगे, एडल्ट्रेटेड ड्रग्स बोलेंगे। नेक्स्ट डेफिनेशन है हमारा एनी सबस्टांस इज मिक्स्ड, कोई भी सबस्टांस उस ड्रग के साथ मिक्स्ड कर दिए जा रही है तो उस ड्रग की जो क्वालिटी है, उस ड्रग की जो स्ट्रेंथ है, उस ड्रग की जो स्टैंडर्ड है, वो क्या हो जा रही है, लो हो जा रही है और इस वजह से ये हमारी हेल्थ के लिए क्या है, हार्मफुल है। तो these are the basic definitions of adulterated drugs, misbranded drugs, misbranded cosmetics. तो स्टूडेंट नेक्स्ट है हमारा सुपीरियस ड्रग और cosmetics. Spurious drug means if it is a imported under a name which belong to another drugs. Means हमने कोई भी ड्रग्स को इंपोर्ट कराया है, ठीक है, और उसका वो ड्रग जो है सेम नेम से नहीं आकर के किसी अदर नेम से आया है, तो उस तरह के ड्रग्स को भी हम क्या बोलेंगे, सुपीरियस ड्रग्स बोलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट डेफिनेशंस क्या है, it is imitation of और a substitute for another drug और resembles another drug in a manner likely to deceive, ठीक है। मीन्स कोई भी दवाई, ठीक है ना, अगर उस दवाई की जस्ट नकल करके या उसके जस्ट, अ, देख करके बनी हुई है तो उस तरह, उस तरह की दवाई को भी हम क्या बोलेंगे, सुपीरियस ड्रग्स बोलेंगे, ठीक है। सुपीरियस ड्रग मीन्स जैसे कि मैंने आपको बताया कि अगर हमने जैसे सपोज मान लो डोलो, डोलो जो मेडिसिन्स है, ठीक है, वो एनाल्जेसिक और एंटीपायरेटिक्स दोनों ही हैं, ठीक है, बट उस ड्रग को हमने क्या किया, इंपोर्ट कराया और उसकी जगह पे कोई और ड्रग्स आ गई, लाइक कोरोसिन आ गई या वटेवर जो भी एनाल्जेसिक ड्रग्स होती हैं वो आ गई, तो उस तरह की दवाई को हम क्या बोलेंगे, सुपीरियस बोलेंगे। नेक्स्ट डेफिनेशंस क्या है सुपीरियस ड्रग की, if the label और the container bear the name of an individual और company promoting to be the manufacture of drugs, ठीक है, मतलब कोई भी कंपनी ने अगर कोई अदर नेम से बनाई है ड्रग्स या सेम शॉर्ट है बट वो जो है एडवर्टाइज़ कर रही है किसी अच्छी ब्रांड कंपनी की, मतलब कोई भी अच्छी कंपनी है उस तरह की कंपनी की वो अपनी एडवर्टाइजमेंट दिखा रही है, तो उस तरह की दवाई को भी हम क्या बोलेंगे, सुपीरियस ड्रग्स बोलेंगे, ठीक है। उस पे जो है उसके कंटेनर पे उसके लेबल पे जो है अगर कोई अलग नेम डाल दिया, ने, अ, अदर नेम लगा दिया, तो उस तरह के ड्रग्स को भी हम क्या बोलेंगे, सुपीरियस ड्रग बोलेंगे, ठीक है। इसलिए क्या लिख रखा है कि if the label और the container bear the name of an individual और company, uh, purporting to be the manufacture of the drugs, means जो दवाइयाँ मैन्युफैक्चर की जा रही है उसकी जगह कोई अदर नाम डाल दिया जाए तो उस तरह की दवाई को भी हम क्या बोलेंगे, सुपीरियस ड्रग बोलेंगे। नेक्स्ट है हमारा if it has been substitute wholly और in a part by another drug और सबस्टांस, मीन्स जो ड्रग है उसके अलावा कोई अदर हमने नाम डाल दिया है या कोई अदर पार्ट उसके अंदर इन्वॉल्व कर दी गई है, तो उस तरह की दवाई को भी क्या बोली जाएगी, सुपीरियस ड्रग बोला जाएगा, ठीक है।
If claim to be the product of a manufacture और कंपनी और होम, ठीक है, अगर इस तरह की दवाई है, ठीक है ना, और उसके, उसकी प्रॉपर वे में लेबलिंग नहीं हुई हो या उसका प्रॉपर नेम नहीं है, तो उसके लिए भी क्या कर सकते हैं हम कंपनी को, या वो कंपनी जो है उस दवाई को मैन्युफैक्चर कर, अ, किया और देन वो कंपनी किसी रीज़न की वजह से वो कंपनी बंद हो गई है, तो उस तरह की दवाई पे भी हम क्लेम कर सकते हैं, उस तरह की ड्रग्स पे हम क्लेम कर सकते हैं और उस तरह की ड्रग्स को भी सुपीरियस ड्रग बोला जाएगा। या अब नेक्स्ट है हमारा सुपीरियस कॉस्मेटिक्स। सुपीरियस कॉस्मेटिक्स भी जस्ट लाइक सुपीरियस ड्रग्स की तरह होंगी। इसमें भी जो है इसके नेम की जगह कोई अनदर नेम होगा, तो उस तरह की, अ, उस तरह की ड्रग्स को भी हम क्या बोलेंगे, सुपीरियस कॉस्मेटिक्स बोलेंगे, ठीक है। सुपीरियस कॉस्मेटिक्स मीन्स अगर हमने कोई भी मेडिसिन्स को जो है इंपोर्ट कराया है, ठीक है ना, और इंपोर्ट वो सेम नेम से नहीं आके अनदर नेम से आई है, तो उस तरह की, अ, कॉस्मेटिक को हम क्या बोलेंगे, सुपीरियस कॉस्मेटिक्स बोलेंगे। सो, अ, थैंक यू स्टूडेंट्स, आज की क्लास हमारी कंप्लीट हो गई है। नेक्स्ट क्लास में हम लोग, अ, schedules to the rules and acts next class में हम लोग स्टडी करेंगे। Thank you.